नमस्कार कैसे हैं अफसावासा करता हूं मस्त हूंगे सबजी लगाने के तीन ही पैटन है यानि कि समय का जब हम चुनाव करते हैं तो हम तीन ही पैकार से करते हैं एक तो अगेती, एक होता है पछेती और एक होता है ऐसा समय ना वो अगेती होता है और ना वो पछेती होता है जब हम अगेती लगाते हैं तो हमारी जो फसल के रेट है मिलने के चांस ज़्यादा होते है लेकिन उत्पादन मिलने के चांस वहीं काम हो जाते है जब हम पचेती लगाते हैं तो हमें rate मिलने की chance हमारे कम हो जाते हैं लेकिन उत्पादन अच्छा मिलने की chance हमारे बढ़ जाते हैं और जो बीच कर न गतना होता है उस समय कर यदि आपने चुनाव कर लिया तो आप यकीन मानिए आपको rate भी बढ़िया मिल सकते हैं और आपकी जो फसले वो अच्छे से चलेगी और फसल बढ़िया चलेगी तो आपको उत्पादन भी अच्छा मिलेगा आज इस वीडियो पर मैं आपको तीन ऐसी फसले बताऊंगा यदि आप उन फसलों को 20 अगस्त के पहले लगाते हैं तो आप यकीन मानिए आपको बहुत लाइक जिरूद करें और यदि आप इस चैनल पर पहली बाइन तो चैनल को सब्सक्राब जरू करें क्योंकि इस चैनल पर आपको यूटूबर के हिसाफ से नहीं बल्कि एक किसान की दर्श्टी से आपको नालिज मिलता है सबसे पहले हम जानते हैं कि जब भी हम वह तीन फ वसल बढ़िया चलती है सबसे पहले हम उसे जान लेते हैं सबसे बने वक्त पता दूँँ कि जब भी आप जमीन की तैयारी कर रहा हो तो गहरी चुताई करने के बाद आपको बेसल डूज डालना होता है बेसल डूज में आप क्या करेंगे आप डेपी का एक बैक कम से कम और क्या declared पूटास की मातराप को कम से कम 50 kg पूटास की मातराप को जाद रखनी है इन फ़सलों झाखा का ठीक है आप चाहिए तो इसके साफ में सागार का जो की सीवीड होता है हमारा एक को कमपनी का था उसे भी आप लगा सकते हैं लगवग 10 kg तक और इसके साफ में आपको कारवू पुरान की मातरा आपको लेना चाहिए और साथ में लगवग 5 kg से लेकर 10 kg तक सलपर भी आपको ल कुछ एरियों को छोड़कर जैसे राजस्तान का जो एरिया होता है वहाँ पर मिट्टी भुरुबरी होती है तो आप मल्चिंग नहीं लगाते हैं तो भी चल जाता है लेकिन काली मिट्टी वाले एरिये जहां पर जलुराओ की समस्य थोड़ी हो सकती है बारिस जिन जगों पर मल्चिंग लगाना बिल्कुल अन्यवार है बैट से बैट की जो दूरी आप रखेंगे वह कम से कम 6 फिट आपको रखना है 8 फिड़ी आप रखते हैं तो बहुत ही बड़ी रहेगा क्योंकि यह हम जो फसले आपको बता रहे हैं तीन यह तीनों की तीना बेलवर्गी फ पहली फसल दोस्तों करेला करेला एक ऐसी फसल है जो कि आपको 45 दिन से लेकर 50 दिनों की बीच में पहली तुड़ाई उसकी हो जाती है और आप यकीन मानिए और आप देख भी सकते मार्केट पर आपको उसकी जो भाव हैं पूरे साल की बात कर रहो मैंको पूरे साल कम से कम 25 रुपे केजी आपको मार्केट पर मिलना निस्ची थे लंबे वाले करेली हम बात कर रहे हैं अगर आप छोटी करेली लगाते हैं जिसे हम चुवा करेला एक बोलते हैं तीक है अगर उन्हें आप लगाते हैं तो आप यकीन मानिए आपको जो भाव है 35 रुपे केजी कम से प्रगती प्रगती भी नचोटी है और नाहीं पड़ी है इसके जो स्वाइब अनुस्का और प्रगती यह दोनों ऐसी वराइटियां है जिनका ना साइज ज्यादा होता है और नहीं काम होता है तो सभी मार्किट पर यह अच्छे से चलती है आप एक बात और देखें कि आप कहा चोटा करेल जाता चलता है कि बड़े करेल चलता है अधिक तर चोटे करेले की डिमांड सभी जगों पर होती है क्योंकि यह एक देशी सेंग्मेंट हमारा क्यालाता है तो करेले की फसल लगाकर 35-50 दिनों पर अच्छा खासा उत्पदा मिलेंगे आप सबसे बड़ी खास बात यह है कि जब बरसात पर हम लगाते हैं इन बेलवर्गी फसला को तो डाउन मिलड़ी पाउडर मिलड़ी की समस्या हमें ज़्यादा आती है बारिस के कारण लेकिन जब आप 20 अगस्ता के से लगाते हैं तो हम देखते हैं कि हमारी जो फसल है वह जो ग्रूथ लेती है वह लगा 35 दिनों के लगबग लेती है यानि कि वो जो है अच्छा घंट उसका हो जाता है तो जब आप 20 अगस्त को लगाएंगी तो उसका जो घंट अच्छा से वो है आपका अक्टूमर के मिने स्टार्ट होगा आपका ठीक है फुरा सितमर आपकी फसल जो है वो थोड़ी पतली रहेगी उसकी यानिकी जो डाले हैं जो पत्ते हैं वो कम रहते हैं लेकिन जैसे अक्टूमर चालू होता है तो आप देखते हैं कि अपकी फसल पर फ्लावर डापिंग की समस्य जादा आती है काफी समस्य आती है तो आप करेली की फसल को 20 अगस तक लगाएं और अच्छा खासा आप मुनापा खंबा सकते हैं चंद करी पसंद आ रहे हैं तो विडियो को एक लाइक जरूर करें दूसर काम समस्य जाता है और उत्पादन तो आपको अच्छा मिलेगा लगबग 200 कुंटल 200 कुंटल तक आपको उत्पादन प्रती एकड़ खासो मिल सकता है भाव के यरिंग्डी है काराण क्या है वो भी आपको बताऊंगा मैं की रहे एक ऐसी फसल है जो कि बहुत कम सम पर आपक के महने में जून के महने में जो खीरा लगाया था अभी कुछ समय से हम देख रहे हैं कि बारिज ज़्यादा हो रही है तो वह जो फसलने है वो समातोने की काकार पर है और अगस्त के महने पर आदिक तर जो किसानवाई है वो हमारे टमाटा की तरो जुका रहता है उनका जमीन खाली है तो आप खीदे की फसल को भी लगा सकते हैं खीदे की विराइटे में अकर हम देखें तो सबसे बढ़ी है विराइटे कम समय पर उताने देने वाली वी एनर की क्रस वी एनर की क्रस 35 दूनों में आपके इस्टार्ट हो जाती है इसके अलावा दूसरी विराइटी के हम बात कर रहे हैं तो इस्ट वेस्ट की सायरा यह भी बहुती बढ़ी है वराइटी आप इसे भी लगा सकते हैं माल यह नहीं यह से भी आप लगा सकते हैं आप इन हमारी वो है जो सो लोकी लोकी एक एंसी फसल है जो कि कम समय पर ज्यादा उत्पाधन भी देती है और इस पर सब फसलों से लागत काम आती है लागत काम आने का करण है लागत काम आने का करण ये है कि सीड रेट इसकी कम है सीट की संख्या काम लगती है आपको इसकी तुड़ाई बहुत सस्ती है क्योंकि बड़े फ़ल होते हैं एक किलो डेड़े किलोगा एक ही फ़ल होता है तो आपको इसकी लेवरिंग तुड़ाई की काम लगती है सुरूबात में बेल बगरे चड़ाते हैं हम इस टेकिंग करते हैं तो उस समय पर हमें लेवरिंग लगती है लेकिन जब हमारी फसल हावेस्टिंग पर आती है तो उस समय पर हमें लेवरिंग नहीं लगती है आपके घर में अगर दो विक्ती हैं घर के तो वह आपकी एक एकड़ की तुड़ाई कर सकते हैं और आते तक ज्यादा ज्यादा समाप्ट हो जाती हैं तो यदि आप इस समय पर लगाते हैं अगस्त के महने में तो आपकी जो फसल है इन फसलों के बात चलेगी और आप देखेंगे आपको रेट भी बढ़िया मिलेंगे और यह जो फसल आपकी लगबक देसम्बर तक चलने वाल आप इसे लगाकर अच्छा कासा मुनापा कमा सकते हैं वी एनायर की सरीता है माइको की वरद है इन वराइटियों में से किसी भी एक वराइटिक आप च्रेंड करें अपने एरिया के से और भी वराइटिया आप देखें आपके एरिया पर को जो चलती है क्या होता है कि उनसी वराइटिय अच्छा उत्पदन देती है और मार्केट पर सेल किसकी जाता है इसकी सबसब वराइटिक चाहिन करें हमने आज इस वीडियो पर आपको तीन फसले ऐसी बताई है जो की बिल वरगी है और 20 अगस्ता के लिए आप लगाते हैं उन्हें तो आपको अच्छ जै जै किसान जै जै जमान